Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम सीखेंगे perimeter and area. तो सबसे पहले ये जानते हैं कि perimeter क्या होता है। देखिए, perimeter को समझने के लिए हम हेल्प लेते हैं इस घर की। मान लीजिए कि ये एक सुंदर सा घर है आपका। अब आप इस घर की सेफ्टी के लिए क्या करेंगे? इस घर की सेफ्टी के लिए आप इसके चारों तरफ एक बाउंड्री वॉल बनाएंगे कुछ इस तरह से, है ना। अभी बाउंड्री वॉल आपके घर को सेफ रखेगी। ओके, सो ये जो बाउंड्री वॉल है इसे ही हम perimeter कहते हैं। सो perimeter क्या होता है? Perimeter होता है boundary of a closed figure. किसी भी क्लोज फिगर की जो बाउंड्री होती है उसे ही हम perimeter कहते हैं। ओके, अब यहाँ पर दो फिगर हैं आपके पास, एक ट्रायंगल है और एक दूसरा फिगर है। सो इनके पैरामीटर्स फाइंड करने हैं। सो इनके perimeter फाइंड करना बहुत आसान है। अब आप समझ गए हैं कि क्या करना है, सिर्फ बाउंड्रीज को ऐड करना है। सो ये है फिगर नंबर वन। तो इसका perimeter क्या होगा, हम लिख लेते हैं यहाँ पर वन नंबर। इसका perimeter P is equal to होगा three plus three plus two point five. So three plus three plus two point five, इसको ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा three plus three six plus two eight, और ये हो जाएगा आपका एट पॉइंट फाइव और यूनिट लिखेंगे सेंटीमीटर। तो इस तरह से फर्स्ट फिगर का perimeter हो गया आपका एट पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। इसी तरह से फिगर नंबर टू है ये, इसका perimeter फाइंड करेंगे। सो फिगर नंबर टू का perimeter P is equal to हो जाएगा two point five plus three point five plus two point five plus five, और इसमें हम ये वाली लेंथ ऐड नहीं करेंगे फोर पॉइंट सेवन सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि ये बाउंड्री में नहीं आता, ये बीच में है। हमने कहा था perimeter है बाउंड्री, और बाउंड्री में इसकी सिर्फ ये चारों लेंथ आती हैं। कुछ बच्चे इसे भी ऐड करते हैं और उनका आंसर गलत हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आपसे perimeter पूछा जाता है तो आपने बाउंड्रीज की लेंथ को ऐड करना है। ओके, तो जब हम इसे ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा two point five, two point five, five, five plus five, ten plus three, thirteen, thirteen point five और यूनिट है सेंटीमीटर। तो इस तरह से फिगर टू का जो perimeter आया थर्टीन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आया। ओके।
फ्रेंड्स, अब हम सीखेंगे perimeter ऑफ rectangle. यहाँ पर एक rectangle है जिसकी लेंथ है 40 मीटर और ब्रेथ है 15 मीटर। rectangle एक ऐसी शेप होती है जिसके आमने सामने की साइड इक्वल होते हैं। मीन्स ये 40 है तो ये भी 40 होगी और ये 15 है तो ये भी 15 होगी। तो ये है आपकी लेंथ जिसे हम लेंथ कहते हैं और ये है ब्रेथ, यहाँ से यहाँ तक। ओके, सो इसका perimeter निकालना है तो आप समझ गए perimeter का मतलब है बाउंड्री निकालनी है। बाउंड्री की टोटल लेंथ को हम perimeter लिखेंगे। सो, कैसे निकालेंगे? rectangle के perimeter का एक फॉर्मूला होता है और वो होता है 2 into L plus B. Means length और ब्रेथ, ये है आपकी लेंथ और ब्रेथ को ऐड करना है और फिर उसे 2 से मल्टीप्लाई करना है। 2 से इसलिए किया क्योंकि दो लेंथ होती हैं 40 40 और दो ब्रेथ होती हैं ये 15 15। तो इस तरह से ये फॉर्मूला बना है। 2 इंटू, अब वैल्यूज पुट करेंगे हम सीधे से, L is equal to 40 and B breadth is equal to 15। 2 से मल्टीप्लाई करेंगे पर पहले इसको ऐड करेंगे 40 50 और ये हो गया आपका 55। और इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन एंड इलेवन। यूनिट है मीटर तो हम लिखेंगे मीटर। तो इस तरह से perimeter ऑफ rectangle फाइंड किया जाता है। बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, L प्लस B और उसे 2 से मल्टीप्लाई कर देना है क्योंकि दो लेंथ है और दो ब्रेथ है। ओके फ्रेंड्स, अब हम सीखेंगे perimeter ऑफ square. मींस एक square का perimeter निकालना। आप जानते हैं square क्या होता है? square एक ऐसी क्लोज्ड फिगर होती है जिसकी 4 साइड्स होती हैं और 4 साइड्स इक्वल होती हैं, यानी कि चारों साइड जिसकी इक्वल होती हैं उसे हम square कहते हैं। तो अगर ये 20 मीटर है तो ये भी 20 होगी, ये भी 20 होगी और ये भी 20 होगी। तो इसका perimeter कैसे निकालते हैं? देखिए इसका perimeter निकलता है 4, इसका जो फॉर्मूला है 4 into side, means side हम एक बार लिखेंगे और उसे 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों? क्योंकि चारों साइड्स इक्वल होती हैं तो हम सिर्फ एक ही बार लिखते हैं और 4 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। 4 टू ज़ा एट, जीरो, तो ये हो गया आपका 80 मीटर। तो इस तरह से perimeter ऑफ square फाइंड किया जाता है। फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल है और perimeter निकालना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है।
फ्रेंड्स, अब हम सीखेंगे area ऑफ rectangle निकालना, मीन्स किसी rectangle का area कैसे फाइंड किया जाता है। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि area क्या होता है। यहाँ पर मैंने दो पिक्चर्स बनाए हैं, एक है सोफा और एक है चेयर। तो अब आप देखेंगे कि सोफा में बैठने की जो जगह है वो इतनी है, इतने पोर्शन में हम सोफे के बैठ सकते हैं, जबकि चेयर में बैठने की जगह सिर्फ इतनी है। तो आप देखेंगे कि बैठने की जगह किस में ज्यादा है, ऑब्वियसली बैठने की जगह ज्यादा सोफे में है। इसका मतलब सोफे का ये जो area है ज्यादा है इस चेयर से। सो area क्या होता है? area होता है ये सरफेस, इस सरफेस को हम area कहते हैं। area मतलब जगह। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, rectangle का area फाइंड करना है। मींस हमें फाइंड करना है ये स्पेस कि ये कितनी जगह है। समझ गए आप? सो area ऑफ rectangle का एक फॉर्मूला होता है। अब वो फॉर्मूला क्या होता है? वो होता है L into B. L means length, जो कि इस rectangle की लेंथ कितनी है, थ्री मीटर। तो आप जानते हैं rectangle की ये थ्री मीटर है तो ये वाली साइड भी थ्री मीटर की होगी। तो हम इसे लिख लेते हैं एल, और ये ब्रेथ है सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो हम यहाँ से शो कर लेते हैं क्योंकि ये सेवेंटी फाइव है तो ये भी सेवेंटी फाइव होगी। ओके, सो ये हो गई आपकी बी ब्रेथ। तो अब हमें क्या करना है, सीधे सीधे ये जो वैल्यूज हैं इस फॉर्मूले में पुट करनी है। ओके, तो हमें सीधे से क्या मिलेगा, area of rectangle is equal to L. L है आपकी थ्री मीटर और बी है सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि दोनों जो लेंथ हैं उनकी यूनिट्स अलग-अलग हैं, एक मीटर है और एक सेंटीमीटर है। अब हमें क्या करना है, या तो हम मीटर को सेंटीमीटर में चेंज कर दें या सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर दें। अगर हम ऐसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर गलत आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, थ्री मीटर को ऐसे ही रहने देंगे और सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर को हम मीटर में चेंज करेंगे। तो यूनिट्स को कैसे चेंज करते हैं ये आप मेरा ये वीडियो देख सकते हैं जो आई बटन में आपको शो हो रहा है। तो आप इजीली सीख जाएंगे कि कैसे हम लेंथ की यूनिट्स को चेंज करते हैं। ओके, तो सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर है, तो सेवेंटी फाइव को अगर मैं हंड्रेड से डिवाइड कर दूं तो ये मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा इस तरह से। तो थ्री मीटर मल्टीप्लाई बाय, अब आप देखिए डिवीजन बाय हंड्रेड है, तो डिवीजन बाय हंड्रेड बच्चे देखकर डर जाते हैं कि कैसे डिवाइड करें, लेकिन ये बहुत सिंपल होता है। आपको करना क्या होता है, यहाँ पर एक डेसिमल लगाना होता है, क्योंकि इसमें डेसिमल नहीं था तो लास्ट में लगाते हैं, हर नंबर के लास्ट में होता है।
कितने जीरो है? टू जीरोज है तो टू जंपिंग होगी, वन टू, और इस तरह से डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा पॉइंट सेवन फाइव। अब ये मीटर बन चुका है क्योंकि हमने डिवीजन कर दिया है। ओके, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन <clears throat> होगा टू पॉइंट टू फाइव। अब ये area है तो यूनिट का square होगा क्योंकि हम मीटर में कन्वर्ट कर चुके हैं, तो टू पॉइंट टू फाइव मीटर square. तो इस तरह से हमें इस rectangle का जो area मिला है वो है टू पॉइंट टू फाइव मीटर square. जब भी आप area लिखें तो area की यूनिट में पावर टू लगाना ना भूलें, ये बच्चे अक्सर ही गलती करते हैं कि वो यहाँ पर यूनिट तो लिखते हैं लेकिन उसमें पावर टू यानी कि square लगाना भूल जाते हैं। और ये area की यूनिट है तो यही आपको लिखना होता है। अगर आप यहाँ पर सिर्फ मीटर लिखेंगे तो ये लेंथ में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि आपका आंसर गलत होगा। ओके, अब यहाँ पर आपने डिवीजन बाय हंड्रेड सीखा। अगर आपको ऐसा नहीं आता है करना तो इस पर भी मेरा एक वीडियो है, आप उसे देख सकते हैं।
अब हम फाइंड करेंगे area ऑफ square, मीन्स हमें इस square का area फाइंड करना है। मीन्स ये वाला जो पोर्शन है हमें पता करना है कि ये कितनी जगह है इस square के पास। ये square है तो इसकी चारों साइड्स इक्वल होंगी। मान लीजिए कि ये टेन मीटर है तो ये सभी टेन होगी, ये भी टेन होगी, ये भी टेन होगी और ये भी टेन होगी। तो हमें area निकालना है। सो इस area ऑफ square यानी कि इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है साइड square, या जैसे आपने rectangle में किया था लेंथ इनटू ब्रेथ, तो यहाँ पर लेंथ और ब्रेथ नहीं होती है क्योंकि सारी साइड्स इक्वल होती हैं। तो सेम इसी तरह से यहाँ पर भी कर सकते हैं लेंथ इनटू ब्रेथ या फिर साइड इनटू साइड। तो side into side means side square. तो साइड कितनी है टेन, टेन का square, और टेन का square का मतलब है टेन को टू से मल्टीप्लाई नहीं करना है। कुछ बच्चे यहाँ पर बहुत मिस्टेक करते हैं, वो टेन को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं और आंसर गलत होता है। टेन टू द पावर टू का मतलब है कि टेन को आपने दो बार लिखना है। यहाँ पर जो पावर होती है इसका मतलब होता है कि इतनी बार इसे लिखो और फिर मल्टीप्लाई करो। अगर यहाँ पर पावर थ्री होता तो मैं तीन बार टेन लिखती और फिर मल्टीप्लाई करती। ओके, थ्री से मल्टीप्लाई नहीं करती, लेकिन यहाँ पर पावर टू है तो मीन्स दो बार लिखना है और इसे मल्टीप्लाई करना है। टेन टेन ज़ा हंड्रेड। तो इस तरह से इसका area आ गया हंड्रेड। और यूनिट क्या थी? यूनिट थी मीटर। तो area की जो
यूनिट होती है वो होती है square, यूनिट square, यूनिट जो भी हो, मीटर हो, सेंटीमीटर हो, उसमें आपने पावर टू लगानी है। ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताया है। तो जो area की जो यूनिट होती है वो होती है मीटर square या सेंटीमीटर square या फिर किलोमीटर square. ओके, तो इस तरह से आप इस फॉर्मूले से इजीली किसी भी square का area फाइंड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपने सीखा perimeter and area फाइंड करना। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो, आपने इससे कुछ सीखा हो, तो इसे लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर ऑन करें। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।